बुखार और शरीर में पाने की कमी की शिकायत करने के बाद हाल ही में अस्पताल में भरती कराई गई तमिल नाडू की मुख्यमंत्री जैललीता की सेहत में सुधार जारी है लेकिन उन्हें अभी काफी वक्त तक अस्पताल में रहना पर सकता है इस बीच एम्स के डोक्टरों की एक टीम ने भी अना दर्मुक प्रमुक की, सेहत की जाच की एक प्रेस विगयत्ती में बताया गया कि एम्स के पल्मोन ओलोजी मेडिसिन विभाग के डाक्TOR जी खिलनानी एनेस्थी से लोजिकल एंड क्रिटिकल केर विभाग की प्रोफेसर डॉक्टर अंजनत्रिका और कार्डियोलोजी विभाग के प्रोफेसर नेतीश नायक के टीम ने जललीता के इलाज से जुड़े पहलूँओं पर अपॉलो अस्पताल की विशचक्य टीम के साथ विश्त्र चैचा की थी जिसके बाद प्रेस कॉंफरेंस कर जानकारी दी गई कार अंजनल कॉ्टर विच्छ। अरूबल कंजि करते भाद नायक की थिए यजनल में मुटने थईba झालında मुटने नेटान Bennett मुटनिए टीमा The Honourable Chief Minister is continuing on a non-diet. There have been rumours and conjectures circulated falsely in the social media about the Honourable Madam's health condition, stating that she will be taken abroad for treatment. These are totally false and baseless. There is no question of taking the Honourable Chief Minister abroad for treatment, as there is no necessity at all for this. The Honourable Chief Minister is responding well to the treatment and continues to get better. As part of the ongoing recuperation, the Honourable Chief Minister has been advised for more days of rest. The Honourable Chief Minister will be discharged from the hospital in a few days and will soon resume her normal office duties. Jalalita की सेहत में सुधार जारी है और स्वास्थे की स्थिती में धीरे धीरे प्रगती हो रही है. उन्हें अस्पताल में काफी लंबे वक्त तक रहना पर सकता है. और विपक्ष भी लगातार इस मुद्दे पर सवाल उठा रहा है. ऐसे में ये साफ तो हो गया है कि Jalalita की सेहत फिलहाल क्रिटिकल नहीं है.